नमस्कार, मा की रसोई में आपका स्वागत हैं, मैं मम्ता शर्मा आज बनाने जा रहे हूं आलू का रायता आलू का रायता बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए ताजा वे खेटा हो अधही 2 कप उबले वे पारिक कटे आलू 1 कप भुना जीरा 1 अधा चम्मच पिसी चीनी या बूरा 2 से 3 चम्मच, पिसी लाल मेच आधा चम्मच या स्वादनुसार पिसा वे सुखा पुदिना आधा चम्मच, पिसा आद्रक वे हरी मेर्च का पेष्ट आधा चम्मच, पिसी काली मेर्च एक चोथाई चम्मच, काला नमक आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, चने की दाल दो चम्मच, अजवायन आधा चम्मच, सर्सों या राई आधा चम सबसे पहले दही को फेट लेंगे अब इसमें पिसी चीनी स्वाद अनुसार, घुना जीरा, नमक, काला नमक, दोनों को बड़ाबर मात्रा में स्वाद अनुसार डालेंगे पुदीन, स्वाद अनुसार, पिसी लाल मेर्च, अद्रक्वेहरी मेरच का पेष्ट और काली मेरच डालका धही को एक बार फिर से फेट लेंगे और मसालो को मिला लेंगे अब इसमें उबलेवे आलू डालेंगे और एक बार चलाएंगे अब गैस जलाएंगे और कडचल में तेल डालकर गरम करेंगे अब इसमें साबुत लाल में लोंग डालकर एक बार चलाएंगे इसमें चना दाल डालेंगे और 30 सेगिंड के लिए चलाते भून देगे अब अजवायन डालेंगे गैस को बंद करतेंगे अब इसमें हींग, करी पत्ता डालेंगे और एक बार चलाएगे अब रायते में थड़के को डालेंगे धक्कन लगा देंगे और 2 मिनिट बाद धक्कन को उतारेंगे अब रायते में सभी समभीयों से मिला लेंगे सूखे पुदिने की जएगे आप ताजे पुदिने का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और आप किसी भी वेंजन के साथ परोश सकते हैं हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूछ सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता अवश्य लें यानि की सब्सक्राइब करें इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद